Welcome friends, स्वागतम दोस्तों। इसमें हम जानेंगे कि blood pressure क्या होता है, इसकी नॉर्मल रेंज क्या होती है, यह शरीर में ऊपर या नीचे क्यों हो जाता है, मतलब क्या इलाज दिया जाता है, लो blood pressure में क्या इलाज दिया जाता है, साथ ही इमरजेंसी में क्या इलाज दिया जाता है, यह सभी बातें आज के इस वीडियो में जानेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा देखें, अगर अधूरा देखते हैं तो पूरी जानकारी आपको नहीं मिलेगी। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। blood pressure को अगर जाने तो यह एक प्रकार का प्रेशर है जो हार्ट द्वारा ब्लड को पंप करने के बाद ब्लड मेजर में ब्लड जिस स्पीड से दौड़ता है, जिस प्रेशर से दौड़ता है, उसको नापने पर जो रीडिंग आती है उसे हम blood pressure कहते हैं। रक्तचाप को दो संख्याओं का उपयोग करके मापा जाता है। पहला नंबर जिसे सिस्टोलिक रक्तचाप कहा जाता है, जब आपका दिल धड़कता है तो आपकी धमनियों में दबाव को मापता है। दूसरा नंबर जिसे डायस्टोलिक रक्तचाप कहा जाता है, आपकी धमनियों में दबाव को मापता है जब आपका दिल धड़कनों के बीच आराम करता है। ये blood pressure सामान्य रेंज में 120 अपॉन 80 होता है। इसमें जो 120 है यह सिस्टोलिक प्रेशर है और 80 है जो डायस्टोलिक प्रेशर है। इसको अगर सामान्य भाषा हम समझे तो सिस्टोलिक प्रेशर का मतलब होता है जब हार्ट संकुचन हुआ है, हार्ट शुक्र के ब्लड को थ्रो किया है तो उस समय क्या प्रेशर है, और डायस्टोलिक प्रेशर मतलब जब हार्ट वापस रिलैक्स हो गया तब क्या प्रेशर रहा है। तो इन दोनों को हम सिस्टोलिक तथा डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। ऊपर जो लिखा जाता है एक बीस सिस्टोलिक है और जो नीचे लिखा जाएगा 80 डायस्टोलिक प्रेशर है। अब यह तो इसकी नॉर्मल रेंज हो गई, अगर इससे कम या ज्यादा हो जाए तो उसमें लो blood pressure ज्यादा हो तो उसे हाई blood pressure कहते हैं। अब दिमाग में एक बात हमेशा रहती है कि blood pressure चेंज होता क्यों, इसके कारण क्या है, तो शरीर के अंदर क्यों चेंजेस होते हैं, उस कारण से जो कम होता है वह हम जान लेते हैं। डॉट जब blood pressure लो होता है तो उसके जो कारण है, सबसे पहले तो डिहाइड्रेशन, शरीर में पानी की कमी हो जाएगी, उसका blood pressure कम हो सकता है। मिनरल्स तथा विटामिन की शरीर में कमी हो सकती है, हार्ट के द्वारा प्रॉपर अमाउंट में ब्लड फ्लो नहीं किया जा रहा हो, ब्रेन में ब्लड की सप्लाई नहीं पहुंच रही हो, कोई मेडिसिन खाने से ब्लड मेजर्स जो नसें हैं इसका डायामीटर फेल किया हो, इन सभी कारण से blood pressure लो हो सकता है। अब अगर जाने blood pressure high क्यों होता है, उसका क्या कारण है, तो इसका सबसे मुख्य कारण हमारे शरीर में फ्लूइड ज्यादा हो जाता है, जिस कारण से ब्लड में भी फ्लूइड हो जाता है और का अमाउंट बढ़ जाता है, तो यह प्रेशर भी बढ़ जाता है। जो हार्ट है बहुत ही फास्ट पंपिंग।
करता है। नसों में किसी प्रकार का ब्लॉकेज हो सकता है, इरेगुलर हार्ट पंपिंग हो सकती है, किसी प्रकार की कार्डियक प्रॉब्लम हो सकती है। इन सभी कारणों से blood pressure अचानक से हाई हो जाता है और मेडिसिन भी इसके एक मुख्य कारण किसी प्रकार के दवा लेते हैं, साइड इफेक्ट हो जाता है तो blood pressure high हो जाता है। अब blood pressure चेंज हो जाता है तो क्या सिम्पटम्स दिखाई देते उसको भी यहाँ पर जान लेते हैं। जब blood pressure लो होता है तो व्यक्ति को हल्का सिर दर्द होता है, थोड़ी बहुत चक्कर आना, बेचैनी और शरीर में सस्ती पान, नाउस या वॉमिटिंग जैसा उसे लगता है जब व्यक्ति blood pressure लो होता है। और अब जब हाई हो जाता है तो उसमें जो सिम्पटम्स दिखाई देते हैं उस समय सिरदर्द तो होगा ही, लेकिन बहुत ही तेज से सिरदर्द होगा, नाक से ब्लीडिंग हो सकती है, डॉट चेहरे पर सूजन आ सकती है, हाथ पाव में सूजन आ सकती है, सांस लेने में दिक्कत हो सकती है, यूरिन में ब्लड आ सकता है, बहुत ज्यादा पसीना होगा, इरेगुलर हार्ट बीट यानी दिल की धड़कन तेज हो सकती है। यह कुछ सिम्टम्स दिखाई देते हैं जब व्यक्ति का blood pressure high हो जाता है। तो यहाँ पर हमने कंप्लीट जान लिया है कि blood pressure क्या होता है, उसकी जनरल इंफॉर्मेशन अब हम जान लेते हैं। जब blood pressure high या लो होता है तो डॉक्टर द्वारा क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है। पहले हम बात करते हैं हाई blood pressure में क्या ट्रीटमेंट दिया जाता है। तो जब व्यक्ति का blood pressure high होता है, 130 से ज्यादा होता है, तो जितना blood pressure बढ़ा है उसके अकॉर्डिंग डॉक्टर द्वारा ट्रीटमेंट दिया जाता है। जनरली जो टैबलेट दी जाती है वह होती है एम्लोडिपिन, डॉक्टर की चॉइस पर दी जाती है। यह एक कैल्शियम चैनल ब्लॉकर है, इसको देने से एक बार blood pressure कम हो जाता है। इससे अगर फायदा नहीं होता है तो कैल्शियम चैनल ब्लॉकर के साथ में बीटा ब्लॉकर भी दिया जाता है जो कि होता है, और वह कॉम्बिनेशन होता है जो अम्लोकाइंड एट के नाम से मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। इसके अलावा भी कुछ दवाइयाँ और है जो डॉक्टर की चॉइस के अकॉर्डिंग होती है, जिसमें एस इनहिबिटर हो सकते हैं, लोजर्टन, टेलमिजार्टन, और इन्हें कॉम्बिनेशन में भी दिया जाता है, जैसे लोजर्टन के साथ में हाइड्रोक्लोरोथियाजाइड जो डायोरेटिक है यह दिया जा सकता है, टेलमिजार्टन के साथ में बीटा ब्लॉकर दिया जा सकता है। डॉट इस तरह से अलग अलग दवाइयां मरीज की नीड के अकॉर्डिंग में अलग अलग दी जाती है। डॉट अब अगर किसी को बहुत ही ज्यादा blood pressure बढ़ा हुआ है, डॉट इमरजेंसी कंडीशन है, तो उस समय एक इंजेक्शन डॉक्टर द्वारा दिया जाता है जो कि होता है इंजेक्शन लेप्टलोल। यह अंग के रक्त प्रवाह को बेहतर बनाने के लिए हृदय गति को धीमा करके और रक्त वाहिकाओं को आराम से काम कराता है।
लैबेटालोल बीटा ब्लॉकर नामक दवाओं की एक श्रेणी से संबंध रखता है। यह रक्त प्रवाह में सुधार करने और रक्तदाब को कम करने के लिए रक्त वाहिनियों को आराम पहुंचाता है और हृदय गति को कम करता है। डॉक्टर द्वारा इस इंजेक्शन का प्रयोग ज्यादातर लिया जाता है और इसके साथ में इंजेक्शन लासिक्स जो डायोरेटिक्स है जो बॉडी में फ्लूइड को कम कर देता है, यह भी दिया जाता है। जैसे कि एक बार blood pressure को नॉर्मल तक लाया जाए और उसके बाद में इन्हें दवाइयाँ रेगुलर दी जाती हैं। डॉट जब व्यक्ति का blood pressure बढ़ता है उस समय कुछ इन्वेस्टिगेशन भी डॉक्टर द्वारा करवाई जाती है, जिसमें मुख्य इन्वेस्टिगेशन होता है लिपिड प्रोफाइल, क्या कि शरीर में कहीं पर भी वसा का जमाव तो नहीं हुआ, कोलेस्टेरॉल तो नहीं जमा, अगर यह हुआ है तो उसके लिए अलग से ट्रीटमेंट दिया जाता है और इस ट्रीटमेंट के साथ में मरीज को कम नमक खाने की सलामी दी जाती है। यह तो हो गया हाई blood pressure के लिए ट्रीटमेंट। डॉट अब लो blood pressure जब व्यक्ति को हुआ हो तो डॉक्टर द्वारा क्या ट्रीटमेंट दिया जाएगा उसको भी हम यहाँ पर जान लेते हैं। blood pressure सामान्य 120/80 जो है इसे नीचे के blood pressure को कहते हैं, जो शुरुआती blood pressure होता है, जैसे कि 110/78 हो या 160 हो तो उस समय सामान्य ट्रीटमेंट दिया जाता है, जिसमें ORS already addition salt दिया जाता है और साथ में कुछ की टेबल दी जाती है। इससे एक बार जो ब्लड है नॉर्मल तक आ जाता है और अगर किसी को थोड़ा और भी कम हो गया हो, जैसे से नब्बे अपॉन साठ इससे ज्यादा कम हो गया हो तो उस समय व्यक्ति को एन एस ड्रिप लगाई जा सकती है। किसी किसी व्यक्ति को आर एल ड्रिप लगाते हैं, जो डॉक्टर डिसाइड करते हैं कौन सी लगानी है, और इसके साथ में मल्टीविटामिन इंजेक्शन भी लगाते हैं। डॉट यह तो सामान्य ट्रीटमेंट जब blood pressure ना कम होता है तो ट्रीटमेंट दिया जाता है, साथ ही बहुत ही ज्यादा लिक्विड इंटेक करने की सलाह दी जाती है और हाई सोडियम डाइट लेने की सलाह दी जाती है, मतलब नमक ज्यादा खाने की सलाह दी जाती है। अब अगर किसी को इमरजेंसी में बहुत ही ज्यादा blood pressure कम हो गया, आईसीयू कंडीशन हो गई, उस समय कुछ इंजेक्शन दिए जाते हैं। इसमें मुख्य इंजेक्शन है मेफेंटरमोन इंजेक्शन, डोपामाइन इंजेक्शन और नोरएड्रेनालिन इंजेक्शन। सभी में से कोई भी एक इंजेक्शन देकर व्यक्ति के ब्लड को कंट्रोल किया जाता है। डॉट तो इस तरह से डॉक्टर के द्वारा वो हाई blood pressure आता था, लो blood pressure में अलग अलग ट्रीटमेंट देते हैं ताकि मरीज की जान बचाई जाती है।
यहाँ पर जो मैंने पूरा ट्रीटमेंट बताए वह सिर्फ डॉक्टर के द्वारा दिए जाने वाले बताए, मैंने किसी प्रकार की एक गाइडेंस नहीं दिए डॉट कि आप मरीज को हैंडल करिए या ट्रीटमेंट दे, क्योंकि blood pressure को अगर ढंग से हैंडल नहीं किया जाए तो मरीज की जान तक जा सकती। यदि आप ट्रेंड स्टाफ में ट्रेंड डॉक्टर है तो ही आप मरीज का ट्रीटमेंट करें, अन्यथा आप इसको हायर सेंटर रेफर कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नए वीडियो में नई टॉपिक के साथ में डॉट। तब तक के लिए गुड बाय।